नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, पेट की चर्बी घटाने का नंबर वन ayurvedic फार्मूला घर पर ही बनाएं ये आसानी से और लाभ उठाएं। बॉडी में जमा एक्स्ट्रा चर्बी के कारण लुक तो बिगड़ ही जाता है, कई हेल्थ प्रॉब्लम्स भी इसके साथ साथ आपको हो सकती हैं। एक बार बॉडी में जमा हो जाने पर इस चर्बी को आसानी से हटाना संभव नहीं होता है। रेगुलर फैट बर्निंग एक्सरसाइज के साथ अगर कुछ ayurvedic फार्मूलों का इस्तेमाल किया जाए तो इससे बॉडी की चर्बी तेज़ी से घटती है और कुछ ही दिनों में फ़र्क नज़र आने लगता है। तेज़ी से फैट घटाने का ऐसा ही एक ayurvedic फार्मूला इसे आसानी से घर पर ही बनाया जा सकता है और इसके इस्तेमाल से आपके हेल्थ को और सारे भी बेनिफिट्स मिलते हैं। तो आइए जान लेते हैं आज हम सभी इसके लिए ज़रूरी सामग्री आपको क्या-क्या चाहिए होगी। ज़रूरी सामग्री में आपको हल्दी चाहिए होगा 100 ग्राम, दालचीनी 100 ग्राम, मेथी दाना 200 ग्राम, काली जीरा 100 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, कलौंजी 100 ग्राम, काली मिर्च 20 ग्राम। ये आपको सामग्रियाँ चाहिए। अब बनाने की विधि जान लीजिए। इन सभी चीज़ों को मिक्सी में पीस कर पाउडर बना लेना है। इस पाउडर को एक साफ कांच की शीशी में भर करके रखना है। अब इसको कैसे सेवन करना है ये जानिए। गुनगुने पानी में एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर मिलाएं, उसके साथ एक चम्मच यह पाउडर सुबह शाम खाने से पहले आपको लेना है। इससे बहुत लाभ होगा। अब इसके फ़ायदों को जान लीजिए कि किन किन रोगों में फ़ायदे करता है ये आपके लिए, क्योंकि मैंने बताया कि मोटापे के साथ साथ ये और रोगों को भी ख़त्म करता है। सबसे पहले तो मोटापा घटेगा इससे। इस पाउडर को रेगुलर लेने से बॉडी में जमा एक्स्ट्रा फैट धीरे धीरे घुल करके निकल जाता है और मोटापा घटता है। इसके अलावा ये डायबिटीज़ से आपको बचाता है। यह फार्मूला बॉडी में शुगर लेवल बैलेंस रखता है और बढ़ी हुई शुगर को नॉर्मल करके डायबिटीज़ से बचा लेता है। स्किन ग्लोइंग रहती है। जी हाँ, इससे बॉडी में मौजूद टॉक्सिन्स निकल जाते हैं, स्किन अच्छी होती है, साधारण बीमारियों से बचाव होता है। इसके अलावा एंटी एजिंग, जी हाँ, इस फॉर्मूले में एंटी एजिंग गुण जो मौजूद होता है, तत्व होता है, ये बुढ़ापे की प्रोसेस को स्लो करता है। लंबे समय तक आप यंग दिखते हैं, आपकी स्किन हेल्दी दिखती है। इसके अलावा हेल्दी लीवर और किडनी के लिए, इससे लीवर और किडनी पर बोझ डालने वाले टॉक्सिक पदार्थ बॉडी से निकल जाते हैं और यह टॉक्सिक पदार्थ बॉडी से निकल जाते हैं। इसके साथ ही आपको यह ऑर्गन हेल्दी कर देता है, आपकी बॉडी के ऑर्गन्स को, जिसकी बदौलत आप स्वस्थ रहते हैं। इसके अलावा बेहतर डाइजेशन के लिए ये बेहद कारगर होता है। इस फार्मूले से डाइजेशन बेहतर होता है, गैस, कब्ज, एसिडिटी, खट्टी डकार जैसी प्रॉब्लम्स आपकी दूर होती हैं, जिसकी बदौलत आप स्वस्थ रह पाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये वो जानकारी थी जिसके सहारे आप अपने मोटापे की समस्या को दूर कर सकते हैं, इसके साथ साथ अन्य बीमारियों को भी दूर कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।